नमस्कार everyone, welcome back to our channel Baat Pate ki। मैं हूं दीपा और आज हम बनाएंगे घर पे Peanut Butter। मार्केट में जो Peanut Butter मिलते हैं, अगर आप उनका इंग्रेडिएंट्स देखेंगे तो अगर उसमें सिर्फ Peanut Butter है तो तो वेल एंड गुड है, अदरवाइज़ ज़्यादातर उसमें क्या है, ऑयल और शुगर भी एडेड होता है। तो ऐसे Peanut Butter को हमें अवॉइड करना चाहिए क्योंकि वो हेल्दी ऑप्शन नहीं होता। अदरवाइज़ जो है, अगर आप घर पे ही Peanut Butter बनाते हैं तो वो बहुत एक्चुअली बहुत ज़्यादा सिंपल है और बहुत ज़्यादा nutritious है, क्योंकि उसके अंदर बहुत अच्छी अमाउंट में प्रोटीन होता है, कैल्शियम होता है, उसके अंदर बहुत सारे मिनरल्स होते हैं, विटामिन्स होते हैं और उसमें फाइबर कंटेंट भी ज़्यादा होता है। तो जब हम Peanut Butter लेते हैं तो वो हेल्दी ऑप्शन भी है, चाहे हम उसको कितने वैरायटी ऑफ स्नैक्स में यूज़ कर लें। हम बाहर का जब भी हमें स्नैक्स का मन करता है तो हम घर पे ही Peanut Butter की वैरायटी जो है बना के उसको घर पे ही इस्तेमाल कर सकते हैं। Peanut Butter जो है हमारे हार्ट के लिए भी बहुत हेल्दी होता है। अगर हम वेट लॉस करना चाहते हैं तो उसके लिए भी हेल्दी होता है और ये शुगर लेवल को भी इंक्रीज़ नहीं करने देता, तो ये डायबिटिक्स में भी काफ़ी अच्छा रहता है। बैड कोलेस्ट्रॉल की रेशियो को जो है वो आ, सही रखता है और इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। तो चलिए आज जानते हैं कि Peanut Butter घर पे कैसे बनाएं। तो Peanut Butter बनाने के लिए हमें एक चीज़ करनी है कि हमें peanuts को जो है रोस्ट कर लेना है अच्छे से। तो सबसे पहले मैंने पीनट एक पैन में लिया है, गैस स्टोव ऑन कर लिया है और सिम पे जो है, सिम से मीडियम आंच पे ही हम peanuts को रोस्ट कर लेंगे। और रोस्ट करने से क्या होता है कि इसके अंदर जो ऑयल होता है तो वो जब हम उसको ग्राइंड करेंगे peanuts को तो उसके सेल से जो है जो ऑयल है वो ईज़िली निकल पाएगा। तो लगभग सात मिनट में जो है मैंने peanuts अच्छे से रोस्ट कर लिए हैं और अब मैं गैस स्टोव ऑफ कर दूंगी और इसको मैं ठंडा होने दूंगी। उसके बाद मैं इसको ग्राइंड करूंगी। अब ये सारे peanuts रोस्ट करने के बाद हमने इसको ठंडा कर लिया है और अगर आप चाहें तो इसके जो छिलके होते हैं इनको जो इस तरह से उतार सकते हैं, अदरवाइज़ अगर आप चाहें तो इसको साबुत ही जो है ग्राइंड कर सकते हैं, तो ये आपकी इच्छा पे है। तो मैं इसको जो है एज it is he grind कर लूँगी। तो आप देखेंगे ग्राइंड करने के बाद जो है ये इस तरह का जो है शुरुआत में कुछ इस तरह का क्रम्बल सा होगा और हम इसे ग्राइंड करते जाएंगे और धीरे-धीरे जो है ग्राइंड करने के साथ-साथ जो है इसमें से ऑयल जो है निकलता जाएगा और इसका बटर बनता जाएगा। तो आप देख सकते हैं ये पहले से जो है और अच्छे से स्मूथ बन गया है। तो अभी भी इसको और भी हमें ग्राइंड करना है और थोड़ा-थोड़ा शाइनी होने लगा है ये।
तो इस बार जो है ये बहुत गर्म हो गया था तो मैंने इसको फ्रिज में रख दिया था और अब ये कूल डाउन हो गया है तो मैं इसको अब दोबारा से थोड़ा सा ग्राइंड करूँगी। फिर फाइनली जो है ये एकदम स्मूथ Peanut Butter बन जाएगा। तो फाइनली जो है ये Peanut Butter बन के तैयार है और इसको आप एज सच ही यूज़ कर सकते हैं, इसमें कुछ भी मिलाने की ज़रूरत नहीं है। इसमें ऑयल जो है निकल चुका है और अगर आप चाहें तो इसमें हनी जो है ऊपर से ऐड कर सकते हैं। तो मैं इसमें थोड़ा सा हनी जो है ऐड करूँगी। ये वैसे सेल्फ ही थोड़ा सा स्वीटेंड होता है Peanut Butter, हल्का मिठास होती है इसमें और हनी ऐड करने के बाद इसमें मिठास जो है बढ़ जाती है। तो ये आपके टेस्ट पे डिपेंड करता है कि आपको कैसा चाहिए। तो ये Peanut Butter जो है अब बन के तैयार है। तो हम इसको बहुत तरह से यूज़ कर सकते हैं। आप चाहें तो इसको किसी भी चीज़ पे स्प्रेड कर सकते हैं, चाहे तो चपाती पे स्प्रेड कर सकते हैं, चाहे तो ब्रेड पे स्प्रेड कर सकते हैं, या इसको डिप की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। कोई भी फ्रूट्स हो जो आपको पसंद हो, कोई भी वेजिटेबल हो, उसको जो है आप जो है Peanut Butter में डिप करके भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस समय पे जो है मैंने ब्रेड को जो है ड्राई टोस्ट किया हुआ है इसको, तो इसमें मैंने कोई भी जो है ऑयल नहीं लगाया है। तो इस पर मैं Peanut Butter जो है स्प्रेड कर सकती हूँ। तो Peanut Butter को जो जब मैंने ग्राइंड किया है तो मैंने बहुत ज़्यादा जो है इसको बहुत ज़्यादा बारीक नहीं किया है, क्योंकि अपना अपना टेस्ट होता है, बहुत ज़्यादा बारीक हो जाता है तो ये मुंह में थोड़ा सा चिपकता भी है कई बार। तो इसको जो है मैंने हल्का सा कोर्स रखा है। तो मैंने अभी आप देख सकते हैं Peanut Butter को स्प्रेड कर दिया है ब्रेड पे। अगर आपको या बच्चों को कई बार जो है थोड़ा सा ज़्यादा मीठा पसंद है तो इस पर हम हनी लगा सकते हैं। टोस्ट जो है ये तैयार है और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। इनफैक्ट ये बहुत ज़्यादा टेस्टी के साथ साथ हेल्दी ऑप्शन भी है। तो हम कई बार जो है बाहर की स्नैक्स इस्तेमाल करते हैं, बाहर के स्नैक्स कंज्यूम करते हैं, उससे ज़्यादा बेटर और टेस्टियर ऑप्शन जो है ये Peanut Butter की वैरायटी जो है हम घर पे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह से बीटरूट चपाती पे जो है आज मैंने Peanut Butter अप्लाई किया है। तो आज मैंने बीटरूट चपाती ही बनाई थी, इसलिए मैं आपको इसी पे लगा के दिखा रही हूँ। तो I hope कि आपको ये homemade peanut butter पसंद आया होगा और ये ना सिर्फ टेस्टी ऑप्शन है बल्कि ये बहुत ज़्यादा हमारी बॉडी के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है, क्योंकि ये वेट लॉस करने वालों के लिए बहुत हेल्पफुल है, जिनको मसल बिल्ड करनी है उनके लिए हेल्पफुल है, जिनको अपना हार्ट या कोलेस्ट्रॉल जो है वो लेवल में लेके आना है उनके लिए बहुत बेनिफिशियल है, डायबिटिक्स के लिए भी बहुत बेनिफिशियल है। बस एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि इसको जब भी आप कंज्यूम करें तो मॉडरेशन में ही लें, क्योंकि एक्सेस अगर आप Peanut Butter लेंगे तो वेट लॉस की बजाय वेट गेन भी हो जाएगा। तो बस इन चीज़ों का ध्यान रखना है और इंजॉय करिए Peanut Butter. और मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइए कि आपको ये Peanut Butter कैसा लगा। इसको ज़रूर आप घर पे ट्राई कीजिए और मुझे ज़रूर बताइए कि आपको ये कैसा लगा।
तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। और जाने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगी कि आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और साथ साथ बेल बटन ज़रूर दबाएं ताकि मेरे आने वाले जितने भी वीडियोस हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय बाय, नमस्कारम।